नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel the Trade Bull Official में। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि Bank Nifty कल कहां पे कामकाज कर सकता है, आपके कॉल पुट के क्या टारगेट रहेंगे। बट उससे पहले देखते हैं मार्केट ने आज कहां पे कामकाज किया। दोस्तों, मार्केट ने आज Bank Nifty में पहले तो हमें एक फ्लैट ओपनिंग दी। फ्लैट ओपन होते ही दोस्तों मार्केट एकदम पहले तो पाँच मिनट में नीचे की तरफ ओपन नीचे गई, अपना पूरा गैप फिल किया और यहाँ पर 43,105 इस लेवल पर अपना यहाँ पर लो लगाया। दोस्तों इसके बाद मार्केट ने एक वन साइडेड डायरेक्शन पकड़ी और उसके बाद यहाँ पर हल्के फुल्के पुल बैक लेते हुए ऊपर की तरफ डायरेक्शन देती रही। तकरीबन अगर आप ध्यान से देखेंगे मार्केट ने यहाँ पर काफ़ी देर एक साइडवेज जोन में रहने के बाद हमें एक ब्रेकआउट दिया और इसी साइडवेज जोन में होने के कारण मार्केट के अंदर जो मूवमेंट्स थी वो वन साइडेड थी लेकिन बहुत ज़्यादा स्लो थी। जैसे ही मार्केट ने यहाँ पर ब्रेकआउट दिया एक अच्छा मूवमेंट हमें देखने को मिला Bank Nifty में डब्ल्यू पैटर्न का। इसके बाद फिर से मार्केट एक साइडवेज मूवमेंट में चली गई और उसके बाद फिर मार्केट ने तकरीबन अपना ATH all time high bank Nifty में दोबारा लगाया 43,641। नया एटीएच Bank Nifty बना चुका है जो कि है 43,641 का लेवल। अब यहां पर कल कैसे ट्रेडिंग की जाए जब हमारे पास ऊपर अनचार्टेड एरिया है? तो देखिए ऐसा है दोस्तों कि पहले हमें देखना पड़ेगा ग्लोबल मार्केट्स को। तो हमें देखना पड़ेगा ग्लोबल मार्केट्स में क्या चल रहा है, हमें किस तरीके की मार्केट में सेंटिमेंट्स देखने को मिल रहे हैं। तो हमें क्लोजिंग मिली है 43,556 लेवल के आसपास, ठीक है। दूसरा, अगर हम डाउ जोन्स की बात करें तो यूएस मार्केट्स इस टाइम पर तकरीबन 200 पॉइंट्स प्लस में है। अगर हम नैस्डैक की बात करें तो एनडीएक्स इंडेक्स यहाँ पर तकरीबन 128 प्लस पॉइंट्स में है। एसपीएक्स इंडेक्स की बात करें, मतलब स्टैंडर्ड एंड पुअर इंडेक्स की बात करें तो वो इस टाइम पर वीडियो बनाते समय 20 पॉइंट्स प्लस में है। और एसजीएक्स निफ्टी की हम बात करें जो इंडिया की सिंगापुर निफ्टी है वो इस टाइम पर तकरीबन 65 पॉइंट प्लस में है। तो ये सभी चीज़ें अगर आप देखेंगे Bank Nifty के अंदर आपको इंडिकेट कर रही हैं कि मार्केट एक बुलिश, ओवर बुलिश कह सकते हैं इसको, not bullish, over bullish trend पर चल रहा है। तो यहाँ पर डेफिनेटली एक गैप अप होने की संभावना मार्केट में दिख रही है और ये गैप अप तकरीबन 43,720 इस लेवल के आसपास हो सकता है। मतलब मार्केट के अंदर 150 पॉइंट का एक गैप अप मिनिमम एक्सपेक्टेड आ रहा है Bank Nifty में। अब दोस्तों अगर मार्केट इस एरिया में ओपन करती है तो ये अनचार्टेड एरिया है, मतलब यहाँ से मार्केट के अंदर ऊपर के लेवल्स हमें नहीं पता मार्केट किस तरफ हमें निकाल के देगी। लेकिन अगर हम यहाँ पर थोड़ा सा फिबोनाची के थ्रू मार्क करके देखें तो हमें एक चीज़ ये पता लगेगी कि मार्केट में forty three thousand, forty three thousand eight hundred, forty three thousand eight hundred का एक लेवल यहाँ पर निकल के सामने आता है, जो मार्केट में एक रेसिस्टेंस का आपको काम कर सकता है। ठीक है दोस्तों, मतलब ये मैं आपको यहाँ पे मार्क करके बताता हूँ कि इस लेवल पर मार्केट में एक रेजिस्टेंस पड़ी है जो कि है forty three thousand, forty three thousand eight zero eight का। ये मार्केट में एक रेसिस्टेंस की तरह काम कर सकता है। तो दोस्तों आपको याद रखना है मार्केट में कि हमें 43,800 का लेवल, मतलब अगर मार्केट 43,720 पे ओपन होती है और ओपन होने के बाद अगर 43,800 के लेवल से रिजेक्शन देती है तो यहाँ से हम यहाँ पर मतलब एक शॉर्ट क्रिएट कर सकते हैं, पुट की पोजीशन अराउंड 43,808 के लेवल के आसपास, और फिर आपके जो टारगेट्स होंगे वो तकरीबन 43,700 और 43,600 तक के भी हो सकते हैं। अब जब कॉल की पोजीशन कब लें, कॉल की पोजीशन आप तब ले सकते हो जब मार्केट अगर आपके पास 43,600 के आसपास अगर आ जाती है और यहाँ से पीडीएच से सपोर्ट लेती है, मान लीजिए प्रीवियस डे हाई से मार्केट ने सपोर्ट लेने के लिए तय किया, तो आप तब यहाँ पर कॉल की पोजीशन बनाएंगे अगर मार्केट 43,640 के से सपोर्ट लेकर ऊपर जाने की कोशिश करती है, तो फिर इसके जो टारगेट होंगे वो ऊपर की तरफ 43,675 और फिर वापस 43,700 तक के इंट्राडे में हो सकते हैं। तो थोड़ी सी स्ट्रैटेजी में चेंज है, यहाँ पर इमीडिएटली कॉल की पोजीशन में नहीं बल्कि शॉर्ट की पोजीशन में हम बना सकते हैं टुवर्ड्स 43,800 लेवल्स। टारगेट आपको बता दिए मैंने 43,700 और 43,600 के इंट्राडे में देखने को मिल जाएंगे। कॉल की पोजीशन अगर मार्केट पीडीएच पर आकर प्रीवियस डे हाई से सपोर्ट लेने की कोशिश करती है तो। तो उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो लाइक का बटन जरूर प्रेस करिएगा। चैनल को आपने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। तो जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, thank you and bye bye.